इस खबर के प्रायोजक है पूजा श्री डिटर्जन पाउडर बाके फिलोरा में स्वाद है क्वालिटी है सबसे बेस्ट क्वालिटी इतने दिन से मेंटेन किये हुए जवर जस्ट फिलोरा चाज एक नम्मो लगती है कड़ा के चाहे बहुत अठ्था क्लिवर है याने पीने में बहुत आ जाता है नमस्कार मैं हूँ केशो तिवारिया और अलग अदाद में रहती है मद्ध प्रदेश के अंदर भारती जन्ता पार्टी की भले ही इस पस्ट बहुमत की सरकार बनने वाली हो 230 सीटों में 163 सीट भारती जन्ता पार्टी ने जीत लिया हो बावजूद इसके सिवराज मंदल के 12 मंदल के 12 मंदल चुनाओ हार गए है जिसमें सबसे प्रमुख नाब बरतमान ग्रह मंत्री नरुत्तम मिस्रा का लिया जा सकता है नरुत्तम मिस्रा प्रदेश के अंदर बड़ बोले मंत्री यह वं बड़ बोले विदायक के रूप पहचाने जाते हैं इस चुनाओ के पहले जब भी मुख्य मंत्री पत के नाम की चर्चा होती थी तो नरुत्तम मिस्रा का भी नाम लिया जाता था लेकिन नरुत्तम मिस्रा ने जिस तरीके से राजनीत की उसके चलते नरुत्तम मिस्रा को हार का सामना प्रणना पड़ा इसके अलावा दूसरे मंत्री है अरविन सिंग भदवरिया जो विद्यार्थी परसत के रास्ते भारती जंता पार्टी में पहुंचे और अटेर विधान सभा से चुनाव हार गए तीसरे मंत्री की रूप में राजबार धन सिंग दत्ती गाउ भी बदनवार से चुनाव हार गए इनके उपर कुछ गंभीर किसमे के आरोप भी लगे थे बहुत संभव है कि चुनाव में हार का वह भी कारण बना हो महन सिंग सुसोदिया भी बामोरी से चुनाव हार गए ये दोनों मंत्री जोत्र अदिति सिंधिया के समर्थ हक बाने जाते हैं बालागाट से गौरी संकर विषेन भी हार गए महा कौसल छेत्र में गौरी संकर विषेन बड़ा नाम है साथ बार विधायक रह चुके हैं हालाकि इस बार बालागाट से उनकी बेटी मौसम को टिकर दिया गया था लेकिन अंतिम समय में भारती जनता पार्टी ने यह तैय किया कि गौरी संकर को ही चुनाव लड़ा जाए उमा भारती के भतीजे राहुल लोधी जिने चुनाव के कुछ दिनों पहले ही मंत्र मंदल में सामिल किया गया था राहुल लोधी भी खरगापुर से चुनाव हार गया है उमा भारती ने राहुल लोधी अपने भतीजे का चुनाव प्रचार नहीं किया था हो सकता है इस कारण भी राहुलोधी को चुनाव हारना पड़ा हो मईहर जीले की अमरपाटन सीट से राम खिलाउन पटेल भी इस बार चुनाव में पराजित हो गए है इसके अलावा राम किशोर कामरे परसवारा से तथा सुरेश दहाकर पूरी से भारत सिंग कुस्वाह गौली और ग्रामीर से प्रेम सिंग पटेल बढ़वानी से चुनाव हार गए है यह सारे लोग सिवराज सिंग के मंत्री मंडल में मंत्री थे यहां पर एक बात का अशर होता है कि आखिरकारा इसे लोगों को मंत्री क्यों बनाया जाता है जो अपनी विधान सभा का चुनाओ भी नहीं जीत सकते कम से कम मंत्री बनने वाले विक्ति को दो चार दस बिधान सभा सीटों की जवाबदारी जीतने की तो लेनी चाहिए मद्द पिदेश के अंदर एक बार पूना भारती जनता पार्टी की सरकार बनने वाली है इस पस्ट बहुमत मिल चुका है तो कम से कम भारती जनता पार्टी के सीर से नेतित्तों को यह जरूर निर्धारित करना चाहिए कि मंत्री ऐसे विक्ति को बनाया जाए जो कम से कम दो चार दस सीट जिताने की जिम्मेदारी ले सके आपको हमारी खबरे कैसी लगती है कमेंट बाक्स में आके कमेंट कर सकते हैं लाइक कर सकते हैं शेयर कर सकते हैं और यदि आपने अभी तक विशाल खबर चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया हैं तो विशाल खबर चैनल को सबस्क्राइब जिरूर करिए